नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, मैं करुणा आज इस वीडियो में लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ के हिस्ट्री सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए उनका modeltestpaper जो कि अपलोड किया है CBSE ने अपनी वेबसाइट पर। तो दोस्तों, ये जो modeltestpaper है सेम इसी की तरह इसी पैटर्न पर आपका सेकेंड टर्म बोर्ड एग्जाम आने वाला है। तो दोस्तों, सबसे पहली बात तो CBSE ने जो modeltestpaper अपलोड किया है वो इंग्लिश मीडियम है, लेकिन मैं उसको hindimedium में आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, hindimedium वाले स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई हूँ। और दोस्तों, इसी के साथ एक गुड न्यूज़ आप लोगों के लिए ये है कि ये modeltestpaper आपका सॉल्यूशन के साथ है। तो दोस्तों, बने रहें शिक्षाप्रवाह के साथ। शुरू करने जा रहे हैं हम हमारा सेकेंड टर्म modeltestpaper. तो ये कुछ निर्देश हैं दोस्तों जो आपके एग्ज़ाम में आपके लिए आएंगे। तो ये है कि प्रश्न आपका चार खंडों में विभाजित है, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। खंड आ में एक से चार तक प्रश्न आपसे पूछे गए हैं जिनका उत्तर आपको अस्सी शब्दों में देना है। खंड बा में आपसे पाँच से सात प्रश्न दिए गए हैं जो दीर्घ उत्तरीय हैं और इनके आंसर आपको डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों में देने हैं। खंड सा आपका है और उसके अंदर आपके आठ और नौ केस पर आधारित क्वेश्चंस हैं जिसका अंक चार निर्धारित किया गया है। और इसके अतिरिक्त खंड दा जिसमें एक प्रश्न है और जो मानचित्र पर आधारित है और इस मानचित्र के दो अंक आपके निर्धारित किए गए हैं। तो दोस्तों, शुरू करते हैं हमारा खंड आ और खंड आ का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है आपका, भारत की संविधान सभा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की भूमिका का वर्णन कीजिए। तो इसका आंसर होगा दोस्तों कि भारत की संविधान सभा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की भूमिका को हम निम्न बिंदुओं की मदद से जान सकते हैं। और क्या है वो बिंदु? तो सबसे पहला है, बाबा साहेब ने संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था। दूसरा, उन्होंने अस्पृश्यता के उन्मूलन के लिए भी गुहार लगाई थी, जिसको अस्पृश्यता बच्चे छुआछूत की बात यहाँ पर हो रही है। और पॉइंट नंबर तीन कि वो एक मजबूत और एकजुट केंद्र चाहते थे। पॉइंट नंबर फोर, उन्होंने समान अधिकार की बात की थी। समान अधिकार यहाँ पर जातियों के पक्ष में बात हो रही है, सभी जातियों को समान अधिकार दिए जाएं, इसके लिए बाबा साहेब खड़े थे। पॉइंट नंबर फाइव, बाबा साहेब संसदीय लोकतंत्र के पक्षधर थे। ठीक है, मतलब वो लोकतंत्र में संसद चाहते थे।
आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू है आपका 1813 में ब्रिटिश संसद को प्रस्तुत की गई पांचवी रिपोर्ट का समालोचनात्मक विश्लेषण कीजिए। तो दोस्तों इसका आंसर होगा 1813 में ब्रिटिश संसद को प्रस्तुत की गई पांचवी रिपोर्ट के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु निम्नलिखित हैं। पहला, पांचवी रिपोर्ट सन 1813 में ब्रिटिश संसद में पेश की गई थी। सेकंड, उन रिपोर्टों में से पांचवी रिपोर्ट जो थी भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासन तथा क्रियाकलाप के विषय में तैयार की गई थी। पॉइंट नंबर तीन, पांचवी रिपोर्ट में 1002 पृष्ठ थे और 800 से अधिक पृष्ठ परिशिष्ट थे। पॉइंट नंबर फोर, इस रिपोर्ट में जमींदारों और दंगों की याचिकाओं, कलेक्टरों और जिलों की रिपोर्ट को भी शामिल किया गया था। पॉइंट नंबर फाइव, इसमें कंपनी के कुशासन व कुप्रशासन की जानकारी भी दी गई थी। देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर तीन, जो है अफवाहों और भविष्यवाणी ने लोगों को कार्य करने के लिए प्रेरित करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये और बहुत ही ज़्यादा सरल है। इस क्वेश्चन को कुछ इस तरह से भी यहाँ पर रखा गया है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में इस कथन की व्याख्या कीजिए। और कथन कौन सा है आपका कि अफवाहों और भविष्यवाणी ने लोगों को कार्य करने के लिए, कौन सा कार्य करने के लिए, आंदोलन करने के लिए प्रेरित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। देख लेते हैं इसका आंसर। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अफवाहों और भविष्यवाणियों ने लोगों को आंदोलन में खड़े होने के लिए प्रेरित किया। तरह तरह की अफवाहों और भविष्यवाणियों के जरिए लोगों को उकसाया गया और वे उठकर खड़े हों और विद्रोह में योगदान दें, इसलिए ऐसा किया गया। और वो अफवाहें क्या थी? तो सबसे पहली अफवाह तो ये थी कि नए कारतूसों में गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई थी, जो कि भारतीयों की जाति और धर्म को दूषित करने के लिए अंग्रेजी सरकारों द्वारा उठाया गया कदम है। उस समय एक नई गन आई थी, उसके अंदर कारतूस, मतलब उसको खोलने के लिए और कारतूस भरने के लिए मुंह से उस ढक्कन को हटाया जाता था और बताया जाता था कि उसके अंदर गाय और सुअर की चर्बी लगी है। गाय जहां हिंदुओं के लिए एक पवित्र पशु है, वहीं सुअर नहीं पसंद किया जाता मुस्लिम वर्ग में। तो इस कारण से दोनों वर्गों का धर्म नष्ट किया जा रहा है, ऐसी अफवाह फैलाई गई थी। दूसरी अफवाह है कि अंग्रेजों ने गाय और सुअरों की हड्डी के चूरे को बाजार में बिकने वाले आटे में मिला दिया था। इससे भारतीय लोगों में इस बात का डर और संदेह पैदा हो गया कि अंग्रेज भारतीयों को ईसाई बनाना चाहते हैं।
भविष्यवाणी क्या थी अब दोस्तों? ये तो थी अफवाह। भविष्यवाणी थी कि तरह तरह की अफवाहों और भविष्यवाणियों के जरिए लोगों को उठ खड़ा होने के लिए उकसाया जा रहा था। तो दोस्तों, इस कार्यवाही के आवाहन को इस भविष्यवाणी से बल मिला। कौन सी भविष्यवाणी से? कि प्लासी की जंग के 100 साल पूरे होते ही 23 जून अठारह सौ सत्तावन को अंग्रेजी राज समाप्त हो जाएगा। सबसे पहले तो अपने धर्म को बचाने के लिए लोग बाहर आए और आंदोलन किया। दूसरा, उनको इस चीज़ की भविष्यवाणी थी कि बस अब तो 23 जून के बाद अंग्रेजी शासन खत्म ही होने वाला है। तो दोस्तों, अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, जो है स्वतंत्रता के बाद के महीनों को कई विद्वानों ने गांधी जी के सर्वोत्तम घंटे के रूप में क्यों लिखा, व्याख्या कीजिए। तो स्वतंत्रता मिल गई, उसके बाद गांधी जी ने हमारे देश के लिए क्या ही किया जिससे कि उनको कहा गया कि भाई वो गांधी जी के जीवन के सबसे सबसे अच्छा समय था। तो क्यों किया गया? क्योंकि फर्स्ट तो गांधी जी ने इस समय में सहयोग और सांप्रदायिकता की अपील करी। सेकंड, उन्होंने आग्रह किया कि दोनों भाग हिंदू या मुस्लिम एक दूसरे का सम्मान करें और आपस में मित्रता करें। तीसरा, उन्होंने क्या किया? उन्होंने दोनों समुदाय के बीच आपसी विश्वास की भावना पैदा करने की कोशिश की। चौथा, गांधी जी भारत और पाकिस्तान में विस्थापित लोगों के लिए भी चिंतित थे उस समय। यहाँ पर भारत और पाकिस्तान में विस्थापित मतलब बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनका घर हिंदुस्तान में था लेकिन उनको पाकिस्तान जाना पड़ा, और बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनका घर हिंदुस्तान में था, जिनका घर पाकिस्तान में था और उन्हें हिंदुस्तान में आना पड़ा। तो ना उनके पास रहने के लिए ज़मीन बची थी, ना उनके पास खाने के लिए अन्न बचा था। तो ये कुछ समस्याएं थी जिससे उस समय गांधी जी भी परेशान थे। अब हम आ जाते हैं खंड बा पर दोस्तों। खंड बा में हमारा ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यहाँ पर आपके शुरू हो रहे हैं और इसमें हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव को। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने वाले उत्तर भारत के किन्हीं छह प्रमुख नेताओं की भूमिका का वर्णन करें। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने वाले उत्तर भारत के छह प्रमुख नेताओं का विवरण। तो दोस्तों, सबसे पहले बात हो जाएगी यहाँ पे कानपुर में पेशवा बाजीराव द्वितीय के उत्तराधिकारी नाना साहेब की। सबसे पहले नेता तो वो थे। दूसरा हम यहाँ पर बात कर लेंगे झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की, जिन्होंने झांसी में विद्रोह का नेतृत्व संभाला। तीसरे नंबर पर हम यहाँ बात करेंगे बिहार के आरा में कुंवर सिंह जी की, जो एक स्थानीय जमींदार लोकहित दबाव में नेता बन चुके थे।
बात करेंगे चौथा, लखनऊ में नवाब वाजिद वाजिद अली शाह के युवा पुत्र बिरजिस कद्र राज्य के विलय के खिलाफ विद्रोह में नेता बन गए थे। यहाँ पे कद्र राज्य से मतलब है कि केंद्र राज्य। पांचवा है हमारा छोटा नागपुर में श्रीभूमि के एक आदिवासी काशतगार गोलू आदिवासियों के विद्रोही नेता बने थे। और लास्ट है सहामत के चौरासी देश के मुखिया और काशतगारों को संगठित किया गया। तो दोस्तों ये थे आपके छः मतलब नेता जिनको उत्तर भारत में अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ने के लिए आ, मतलब आगे आए या तैयार किया या जिन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। दोस्तों इनके बारे में थोड़ा सा डीप आपको पढ़ लेना है क्योंकि ये आपका modeltestpaper है और ये बहुत ज़्यादा बड़ा ना हो जाए, इसलिए सिर्फ कुछ की पॉइंट्स यहाँ पर मैंने दिए हुए हैं। नेक्स्ट वीडियो में जो भी बनाऊंगी उसके अंदर मैं इसको डीपली एक्सप्लेन भी करूंगी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर छः की, जो है भारत छोड़ो आंदोलन वास्तव में एक जन आंदोलन था जिसने सैकड़ों हजारों आम आदमियों को अपने दायरे में लाया। अपने दायरे में लाया मतलब एकजुट किया। उपयुक्त उदाहरण के साथ इस कथन को स्पष्ट कीजिए। तो इसका आंसर है दोस्तों कि निम्न उदाहरणों की मदद से यह समझा जा सकता है कि भारत छोड़ो आंदोलन वास्तव में एक जन आंदोलन था जिसने सैकड़ों हजारों आम आदमियों को अपने दायरे में लिया। पहला, इस आंदोलन ने युवाओं को बड़ी संख्या में अपनी ओर आकर्षित किया। उन्होंने अपने स्कूल कॉलेजों को छोड़कर जेल का रास्ता अपनाया। सबने अपनी पढ़ाई को बीच में छोड़ दिया और आंदोलन में कूद पड़े। सेकंड, कार्यकर्ताओं ने हड़तालें करी, विरोध किए। तीसरा, समाजवादियों द्वारा द्वारा भी अंग्रेज सरकार का विरोध किया गया। चौथा, आंदोलन में देश भर की महिलाओं ने भाग लिया। शराब के ठेकों के बाहर धरना देने के लिए भी महिलाएं एकजुट रहीं। इसके अतिरिक्त हजारों भारतीय जन आंदोलन में शामिल हुए। हड़ताल, बहिष्कार और धरना लगातार चलता रहा, बढ़ता रहा। नेक्स्ट, सरकारी भवनों या औपनिवेशिक सत्ता के किसी अन्य प्रतीकों को भी यहाँ पर तोड़ा गया और विद्रोह को जारी रखा गया। दोस्तों यहाँ पर आपका सिक्स क्वेश्चन में ऑप्शन भी है, या तो आप अगर आपको पहला क्वेश्चन आता है सिक्स का तो आप वो कर सकते हैं, या अथवा वाला प्रश्न भी आप कर सकते हैं। अथवा वाला प्रश्न है आपके लिए, गांधी जी ने नमक सत्याग्रह में ब्रिटिश शासन के खिलाफ व्यापक असंतोष को लामबंद किया था।
उपयुक्त उदाहरणों के साथ कथन को स्पष्ट करें। तो दोस्तों, इसका आंसर होगा कि निम्न कथनों से स्पष्ट किया जा सकता है कि गांधी जी ने नमक सत्याग्रह में ब्रिटिश शासन के खिलाफ व्यापक असंतोष को लामबंद किया था। कैसे? सबसे पहला तो गांधी जी ने नमक कानून तोड़ने के लिए 1 मार्च 1930 की घोषणा की थी। सेकंड, नमक कानून ने राज्य को नमक के निर्माण और बिक्री में एकाधिकार दिया था। तीसरा, नमक सत्याग्रह पर भारी भीड़ ने गांधी जी का साथ इसलिए भी दिया था क्योंकि नमक का प्रयोग अमीर और गरीब दोनों तबके के लोग लगभग एक ही तरह से करते हैं और एक ही मात्रा में करते थे। पॉइंट नंबर फोर, गांधी जी ने इस बात को ध्यान में रखते हुए ब्रिटिश शासन के खिलाफ व्यापक असंतोष को लामबंद करने की आशा की और दांडी मार्च की शुरुआत की। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी भारी भारी भीड़ के साथ जब दांडी पहुंचे तो उन्होंने वहां पर प्रतीकात्मक रूप से नमक को मुट्ठी में लिया और नमक कानून को तोड़ दिया। नेक्स्ट, देश के अन्य हिस्सों में भी समानांतर नमक मार्च सत्याग्रह आयोजित किए गए। गांधी जी ने हर सत्याग्रह एवं सभाओं में हर वर्ग के लोगों को लगभग शामिल किया था। महिलाओं ने भी गांधी जी के सत्याग्रह में बढ़ चढ़कर भाग लिया था। दांडी मार्च ने दुनिया का ध्यान गांधी जी की तरफ आकर्षित किया। दांडी मार्च की यह यात्रा या नमक सत्याग्रह भी जिसे कहते हैं, यूरोपीय और अमेरिकी प्रेस के द्वारा कवर किया गया था। नमक सत्याग्रह दांडी मार्च अंग्रेजों को यह एहसास कराने के लिए काफ़ी था कि उन्हें अब कुछ शक्तियां भारतीयों को भी देनी होंगी अगर उन्हें यहाँ पर यानी कहाँ पर, हिंदुस्तान में रहना है तो। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। अबुल फजल अकबर के प्रभुत्व शासन की आधारशिला के रूप में सुलह ए कुल के आदर्श का वर्णन करता है। कुछ उदाहरणों के साथ इस कथन को स्पष्ट करें। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि क्या थी अकबर की सुलह ए कुल नीति। तो अकबर ने विभिन्न जातियों और धार्मिक समुदायों को अपने धर्म की और अपनी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दी हुई थी, लेकिन इसके लिए एक शर्त निर्धारित थी और वह शर्त यह थी कि वे ऐसा कर सकते हैं यदि इससे आपस में कोई भेदभाव ना हो, लड़ाई ना हो या फिर वो राज्य के लिए अहितकर ना हो। अकबर ने अपने शासन के दौरान न्याय और शांति की सुनिश्चित न्याय और शांति को सुनिश्चित किया था। अकबर ने दरबार में कुलीन लोगों में ईरानी, तुरानी, अफगानी, राजपूत, दक्कन सभी को शामिल किया था, जिन्हें योग्यताएं और उनकी सेवाओं के आधार पर पद और पुरस्कार भी दिए गए थे।
अकबर ने तीर्थ यात्रा पर से भी जो कर था उसको समाप्त कर दिया था। अकबर ने धार्मिक भवनों के निर्माण एवं रख रखाव के लिए अनुदान भी दिया था। अकबर ने ईद, शब बारात, होली जैसे त्यौहार मनाने का ऐलान किया था और हर साल ये त्यौहार बड़ी धूमधाम से मनाए जाते थे। उन्होंने धार्मिक चर्चा के लिए जो जूइस्ट मिशन आमंत्रित किया था वो भी एक महत्वपूर्ण घटना है। तो दोस्तों ये थे वर्णन सुलह कुल का, जो कि आदर्श माना गया है अकबर काल में। दोस्तों इस क्वेश्चन में भी आपको ऑप्शन दिया गया है, यानी कि या तो आपको अगर इससे पहला वाला प्रश्न आता है तो वो कर सकते हैं, या फिर उसके नीचे वाला आता है तो वो कर सकते हैं। तो सेवन का ही बी पार्ट है यहाँ पर, मुगलों के अधिकारी दल को सम्राट के प्रति वफादारी से जुड़े फूलों के गुलदस्ते के रूप में वर्णित किया गया था। व्याख्या कीजिए। मुगलों का अधिकारी दल को इतिहास में मुगल सम्राट के प्रति वफादारी से जुड़े गुलदस्ते, फूले के, फूलों के गुलदस्ते के रूप में वर्णित किया गया था और इसके बहुत से कारण हैं, जिसमें से कुछ महत्वपूर्ण कारण को हम यहाँ पर आपके लिए लेकर आए हैं। सबसे पहले मुगलों के राज दरबार में कुलीनता के अंतर्गत ईरानी, तुरानी, अफगानी, राजपूत और दक्खन लोग शामिल थे। मुगल कुलीनता मुगल राज्य के मुख्य स्तंभ थे। विभिन्न समूहों के बीच शक्ति संतुलन स्थापित रहे, इसके लिए मुगल कुलीन वर्ग को धार्मिक और जाति दोनों समूहों में से चुना गया था। सेकंड है, आधिकारिक इतिहास में उन्हें गुलदस्ता या फूलों के गुलदस्ते के रूप में वर्णित किया गया है। नेक्स्ट, फूलों के गुलदस्ते से तुलना करके उनकी एकता को यहाँ पर दिखाया गया है, जो मुगल बादशाह के प्रति वफादारी से एकजुट थे। सभी रईसों को कोई ना कोई पद दिया गया था या फिर उनको उनके स्वतंत्र मनसब आवंटित कर दिए गए थे, यानी कि बांट दिए गए थे। तो दोस्तों ये था आपका solution modeltestpaper का हिस्ट्री का, जो कि आपके सेकंड टर्म सिलेबस पे बेस्ड है। दोस्तों इसके बाद के क्वेश्चंस को यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया गया है क्योंकि वो केस स्टडी थी और केस स्टडी को आप इजीली कर सकते हैं। और उसके बाद लास्ट क्वेश्चन आपका मैप था। तो थ्योरी के लगभग जितने भी क्वेश्चन थे उन सभी को इस modeltestpaper में मैंने ऐड किया है और उनका सॉल्यूशन भी आप लोगों तक पहुंचाया है। दोस्तों आशा करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें जिससे कि बाकी सब्जेक्ट्स के modeltestpaper और इम्पोर्टेंट वीडियोस भी आप तक पहुंच सकें।